Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
I'm superhuman.
सवाल ये उठ रहा है कि आखिर क्या EVM पर भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक्शन लिया जाएगा, EVM को भी बैन किया जाएगा। लेकिन जिन्होंने याचिका दायर की है, ADR के प्रमुख हैं हमारे साथ major general retired Anil Verma ji. Anil Verma ji से हम बात करेंगे कि आखिर EVM को लेकर उन्होंने याचिका दायर की है, उस याचिका में क्या है और EVM को लेकर क्या कुछ हो सकता है। सर, सबसे पहले News Tak में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, EVM को लेकर जो सवाल उठ रहे हैं, तो जो सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई है उसमें क्या है सर? पहले तो यही बताइए कि उसमें क्या होगा हमारा EVM को लेकर।
देखिए, ये सिविल सोसाइटी में ही नहीं, काफी जनता में भी और वोटर्स में भी और पॉलिटिकल पार्टीज में भी वो है। उस पर हम आएंगे बाद में कि पॉलिटिकल पार्टीज का रवैया क्या है। लेकिन ये संशय है सबके मन में कि EVM का जो वोट डाला जाता है वो ठीक से रिकॉर्ड नहीं होता।
जी जी जी।
तो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट में कई साल से वो चला था और फिर 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश दिया था कि VVPAT इसके साथ लगाया जाए, ताकि वो, अब VVPAT का मतलब सब समझते हैं, वो voter verifiable audit paper trail, यानी कि तीन चीज होती हैं, तीन प्रिंसिपल हैं वोटिंग के।
हम्म। हाँ। जी। हम्म हम्म
अंग्रेजी में बोलता हूँ। पहला है वोट कास्ट एज इंटेंडेड, यानी कि जब वोटर अपना वोट डाल रहा है तो वो जिस पार्टी को डालना चाहता है वो उसी को जाए।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है।
दूसरा प्रिंसिपल है रिकॉर्डेड एज कास्ट, यानी कि मैंने जिस पार्टी को वोट डाला या बटन दबाया तो उसी पार्टी को वो रिकॉर्ड में आ जाए कि हाँ ये इसी पार्टी को वोट गया है।
ठीक है। जी
और तीसरा है काउंटेड एज रिकॉर्डेड, यानी कि जो रिकॉर्ड में आया कि भाई मैंने इस बटन को दबाया और फलानी पार्टी को गया है, तो वो उसी हिसाब से काउंट जब होती है तो उसमें आए।
जी। हम्म।
अभी क्या होता है कि ये जो तीनों चीजें हैं
ठीक है। हम्म
ये EVM में नहीं हो रही थी, इसीलिए ये VVPAT को बीच में लाया गया।
हम्म।
अब VVPAT क्या है?
ठीक है।
वो एक छोटी सी मशीन है जिसको कि ये कंट्रोल यूनिट और ये जो अपना EVM है, इन दोनों के साथ इंटरफेस करके जोड़ दिया गया।
जी। हम्म।
ठीक है। और उसमें जब आप बटन दबाते हैं किसी भी पार्टी के नाम पे EVM के ऊपर, तो 7 सेकंड के लिए एक कागज की पर्ची VVPAT के अंदर दिखाई
हाँ। हम्म।
हम्म।
देती है। उसमें उसका सिंबल होता है जिस पार्टी को आपने वोट किया है, और वो वोटर को देखना होता है।
हम्म। हम्म।
7 सेकंड के बाद वो पर्ची गायब हो जाती है।
हम्म। हम्म।
तो इस चीज के ऊपर भी जब ये कोर्ट में बातचीत हुई थी, तो फाइनली जो कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल है उसमें ये बोला गया था कि इन केस ऑफ डिस्प्यूट, मतलब अगर कोई डिस्प्यूट होती है वोटिंग के उसके बारे में, तो जो VVPAT की जो पर्ची है वो सही बैलेट मानी जाएगी।
हम्म। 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 हम्म,
समझ गए आप?
अच्छा। जी।
मतलब ये नहीं कि जो आपने बटन दबा दिया वो फाइनल चीज ये मानी जाएगी। तो हमारा अच्छा, फिर उसके बाद क्या हुआ, कोर्ट में ये चीज चलती रही और फिर election commission ऑफ इंडिया को जब कोर्ट ने आदेश दिया कि भाई ये लगने चाहिए, तो ठीक है, VVPAT तो लग गए।
अच्छा। हाँ।
उसके बाद उन्होंने कहा जी एक कंस्टिट्यूएंसी में, असेंबली की कंस्टिट्यूएंसी में एक बूथ की VVPAT को चेक किया जाएगा, यानी कि उस बूथ में जितने वोट डले उनके जो भी VVPAT की पर्चियां उसके अंदर जाती हैं उसके साथ टैली किया जाएगा।
ठीक है। हाँ। हम्म। हम्म। ठीक है।
तो फिर लोगों ने सवाल उठाया कि भाई एक ही क्यों, ज्यादा होना चाहिए।
हाँ। हाँ।
फिर उसके ऊपर जिरह चली, फिर फाइनली ये हुआ कि अच्छा चलो एक असेंबली बूथ में 5 बूथ्स के ऊपर हो जाएगा।
हाँ।
लेकिन सवाल ये उठ रहा था, उसके बाद फिर कई पॉलिटिकल पार्टीज ने भी कोर्ट में गए थे और ये वो जैसे मेरे ख्याल से टीडीपी या कौन से गए, उन्होंने कहा कि भाई कम से कम 25 में तो होना चाहिए।
टीडीपी और कांग्रेस। हाँ। हाँ।
ठीक है।
जी।
तो एक मिनट जरा मैं ये बंद कर दूं, पीछे पड़ जाते हैं लोग रिंग करते रहते हैं। अच्छा, तो ये चल रहा था सिलसिला।
हम्म।
तो उसके बाद हम लोगों के और जो बाकी भी कई संस्थाएं हैं इसमें अभी आपने देखा है कई लोगों ने पिटिशन डाली हुई है, हमने पिछले साल डाली थी क्योंकि हमें पता था इलेक्शन आ रहे हैं 24 में, तो हमने ये मांग की थी कि भाई जब ये चीज बनी है और जब आपके रूल्स में लिखा है कि जो VVPAT की पर्ची है वो फाइनल चीज है, ना कि जो मशीन EVM के अंदर जो गई है वोट, तो फिर आप उसको क्यों नहीं काउंट करते?
हम्म। जी। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
तो डिमांड ये है कि भाई आप 100% VVPAT को काउंट कीजिए, क्योंकि उसी से सही पता लगेगा कि जिस बटन को आपने दबाया है वोट एक्चुअली उसी पार्टी को गया है और वैसे ही रिकॉर्ड हुआ है, और फिर काउंटिंग में वैसा ही जो रिकॉर्ड में था वो काउंट हुआ।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
तो ये तीन चीज जो अभी के उसमें चल रहा था सिस्टम, उसमें EVM के उससे नहीं होता। अब इसके ऊपर EVM के ऊपर आप सबको मालूम है बहुत बहस हो चुकी है, लोगों ने किताबें लिख चुके हैं, और जो पार्टी हारती है वो कहती है EVM में गड़बड़ी करी है, मैनिपुलेशन किया है।
अच्छा। हाँ हाँ, EVM गड़बड़।
ये तो पॉलिटिकल पार्टीज का आपस में चलता रहता है, लेकिन हमारा उससे कोई सरोकार नहीं, हमारा कोई वो मतलब नहीं है।
हाँ
हमारा मतलब ये है कि देखिए, सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट चीज जो डेमोक्रेसी में जब इलेक्शन होते हैं तो वोटर को ये तसल्ली होनी चाहिए, उसको कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि मैंने जिसको वोट दिया है वो वहीं गया है और वो ठीक प्रकार से काउंटिंग में आया है।
हाँ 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 हाँ। हम्म।
ठीक है। तो इसके ऊपर जो election commission है वो चुप्पी सी साधे हुए हैं।
जी।
वो कहते हैं कि नहीं जी, इसमें वो कई वजह बताते हैं कि एक तो जी इसमें बहुत टाइम लगेगा, इसमें में इसमें वो क्या कहते हैं, रिजल्ट निकलने में देर हो जाएगी और ये वो, तो वो कोई खास मतलब ऐसी वो नहीं लगती रेठी आर्ग्यूमेंट्स, क्योंकि आप देखिए अभी 16 मार्च को या कब इलेक्शन अनाउंस हुए थे और आपका रिजल्ट निकल रहा है 4 जून को।
हाँ हाँ, टाइम के भी जिक्र होते, पैसों के भी खर्च की बात नहीं। हाँ। हम्म। हाँ। 4 जून। हाँ
मतलब आप 45 के कितने दिन आप ज्यादा, बल्कि इससे भी पूरा जो इलेक्शन प्रोसेस है उसके लिए ले रहे हैं।
हाँ
तो अगर इलेक्शन के रिजल्ट निकालने में एक दो दिन और एक्स्ट्रा लग जाएगा तो क्या फर्क पड़ता है, उसको काउंट करने में क्या दिक्कत है।
हाँ हाँ
सो ये उसके भी कई लोगों ने सुझाव दिए हैं। एक तरीका तो ये है, वो कहते हैं कि VVPAT के साथ एक कॉमन प्रिंटर लगा दो, नॉर्मल प्रिंटर, ताकि जैसे आपने बटन दबाया उसमें पर्ची आई और वो प्रिंट होके आ गई, वोटर ने देख लिया, ठीक है जी, मैचिंग हो गया उसका।
हाँ। हम्म। मैच कर। हाँ
और फिर एक जैसे Ballot Paper का पहले सिस्टम होता था, एक सामने बूथ में वो डब्बा रखा होना चाहिए और उसके अंदर वो पर्ची डाल दी जाए,
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म, ठीक है।
तो फिर आपका मैचिंग हो जाएगा कि भाई VVPAT के थ्रू और जो EVM में गया है उसमें कोई गड़बड़ तो नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
सिंपल सी चीज है, डिमांड यही है।
जी।
और ये कह, हाँ जी पूछिए।
और सर लेकिन हाँ जी। जी जी।
सर ये दो चीज़ें लगता है, एक तो शायद election commission कह रही है कि इसमें खर्च ज़्यादा होगा और दूसरी तरफ ये भी सवाल उठ रहा है कि हमारे इंडिया में ही ये क्यों, क्योंकि जैसे US में आपने भी याचिका दायर की है, तो दो सवाल लोगों के मन में भी उठ रहा है कि VVPAT हैक हो सकता है क्या EVM के अपेक्षा, या फिर उसमें गड़बड़ी हो सकती है, और दूसरा कि खर्च ज़्यादा होगा, तो ये आपके अनुसार से क्या है इस दोनों का?
नहीं, इसमें कोई खर्च ज्यादा होने की बात नहीं है। सिर्फ क्या क्या खर्च होएगा भाई, पेपर <laughs> एक पर्ची निकलनी है और उसको आपने प्रिंट करके उसमें डालना है, कितना खर्च हो जाएगा उसमें।
हम्म। और ये हैकिंग वाला?
ये तो कोई वो बात ही नहीं बनती। नहीं, और ये क्यों, अभी आप लोगों को मालूम है कि ये जो कई विदेशों में ये ट्राई किया गया था ना EVM वाला सिस्टम, उसके बाद उन्होंने उसको फिर छोड़ दिया सिस्टम, क्योंकि उन्हें उसमें खामियां पाई गई और वो वापस सिंपल बैलेट सिस्टम पर आ गए।
हाँ। हाँ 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 हाँ
आ गए कि नहीं? अभी जैसे जर्मनी में हुआ था ये जो सबसे पहले 2009 में, जब उन्होंने ये देखा कि ये जो तीन चीज मैंने आपको जो तीन प्रिंसिपल बताए थे, vote cast as intended, recorded as cast and counted as recorded, ये तीन जो प्रिंसिपल थे ये EVM के थ्रू सेटिस्फाई नहीं हो रहे थे, इसलिए उन्होंने उसको बंद करके और वो लोग वापस Ballot Paper पे आ गए थे।
हाँ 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 हाँ। ठीक।
तो हमारा तो सिस्टम ये हम सी अभी EVM के ऊपर आप लोगों को पता है, उसके ऊपर लोगों ने रिसर्च कर रखी है।
अच्छा।
जो election commission वाले वो बोलते हैं हमारी टेक्निकल टीम है, सब आईआईटी के इधर उधर के हाईली क्वालिफाइड प्रोफेसर्स हैं और वो लोग हैं।
हाँ हाँ
और जो बाहर दुनिया इतनी बैठी है वो भी सारे बड़े हाईली क्वालिफाइड हैं, वो सब कहते हैं कि हैक हो सकता है।
हाँ हाँ हाँ।
तो अब हम ये नहीं कह रहे कि भाई मैनिपुलेशन कर रहा है कोई या कुछ कर रहा है, हम ये नहीं कह रहे। हम कह रहे हैं कि सिर्फ जो डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल्स हैं कि एक वोटर को कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि जो वो वोट कर रहा है वो सही जगह जा रहा है और वो काउंट सही हो रहा है, रिकॉर्ड उसका सही हो रहा है।
हम्म।
सर लेकिन हैकिंग का पॉसिबल है क्या इसमें? इसमें हैक हो सकता है क्या EVM में आपके अनुसार?
मैं आपको बता रहा हूँ ना, दोनों तरफ के क्लेम्स और काउंटर क्लेम्स हैं। जो बाहर के लोग हैं, election commission के बाहर के, वो सब कहते हैं कि कोई भी मशीन हैक हो सकती है।
हाँ हाँ
तो अब फिर वो कहते हैं कि जी जैसे पॉलिटिकल पार्टीज बोलती हैं, अच्छा जी अगर हैक होती तो फिर हम फलाने उसमें कैसे हार गए, हम फलाने उसमें कैसे आप लोग जीत गए और ये वो।
हाँ हाँ हाँ
तो वो उसका भी जवाब <laughs> जो लोग देते हैं वो ये कहते हैं कि भाई कोई बेवकूफी होगा जो सारे के सारे Elections में जीत जाएगा एकदम से।
हाँ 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 हाँ
जो कॉमन सेंस की बात है वो जहाँ पे it matters वहीं पे थोड़ा सा 10% 5%।
हाँ
आपने देखा है हमारे जो ज्यादातर Elections होते हैं वो कई सीट्स ऐसी होती है जो बहुत कीनली कंटेस्टेड होती है और उसमें थोड़े से ही वोट के हेर फेर से पूरा रिजल्ट बदल जाता है।
हाँ। हम्म हम्म
तो अगर आप इस प्रकार के चुन के जहां आपको लग रहा है कि मामला गड़बड़ है वहां पे कर दें थोड़ा सा मैनिपुलेशन, अगर पॉसिबल है तो फिर रिजल्ट बदल जाएगा।
हम्म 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 हम्म।
और टाइम सर कितना लगेगा अराउंड? अगर VVPAT से अगर करवाई जाए इलेक्शन तो फिर इसमें गिनती में जो है EVM की अपेक्षा ज़्यादा टाइम है या फिर कम लगेगा, क्या लगेगा इस दोनों में? क्योंकि ये लोगों के अंदर कंफ्यूजन।
भाई कि एक दिन दो दिन ज्यादा लग जाएगा तो क्या आफत, कोई क्या आसमान गिर पड़ेगा क्या अगर 2 दिन बाद रिजल्ट निकल गया तो? आप मुझे बताइए, जब आपकी प्रोसेस 16 मार्च से 4 जून तक चल रही है तो 2 दिन और में क्या फर्क पड़ेगा, मुझे ये बताइए आप।
हाँ। हम्म बात है।
ठीक है ना। ओके, इससे जुड़ता हुआ एक चीज और बता दूं, हमारी एक और भी PIL थी जो कि सुनी नहीं गई है। वो हमने 2019 का जब रिजल्ट आया था उसके बाद डाली थी, क्योंकि उस समय नोटिस में ये आया था कि कई कंस्टिट्यूएंसीज ऐसी थी कि जिसको जो इन्होंने election commission ने एक ऐप निकाला था, वो हर रोज शाम को जब वोटिंग हो रही होती थी तो वो दिखाता था जी कि कितने वोट गिरे।
हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
ठीक है, हर रोज वो बताता था कि आज इस जगह पे इतने वोट इतने हुए, वो उसमें आता था।
हम्म हम्म।
जब लोगों ने वो सब रिकॉर्ड कर लिया, जब रिजल्ट निकले तो फिर हर एक कैंडिडेट के जब वोट्स गिने गए तो वो टोटल जो बना और जितने वोट पड़े थे वो मैच नहीं कर रहे थे।
ठीक है। हाँ हाँ हाँ। अच्छा।
उसमें डिफरेंस आ रहा था, डिस्पैरिटी थी, कहीं पे 100 वोट की और कहीं पे हजारों की थी। तो ये कैसे हो सकता है?
हाँ। हम्म
उसके बाद जब ये लोगों ने सवाल उठाया तो फिर इन्होंने एक प्रेस नोट भी दिया था और उन्होंने बोला कि नहीं जी, ये इसलिए हो गया क्योंकि ये फाइनलाइज्ड रिजल्ट नहीं है।
हम्म।
तो फिर सवाल ये उठा कि भाई आप फिर इतनी जल्दी में क्यों आप, हमने ये सवाल नहीं उठाया था कि भाई 19 का जो रिजल्ट आया है उसको आप बर्खास्त कर दो और ये वो नहीं, हमने बोला था कि जो प्रोसीजर election commission फॉलो कर रहा है उसको ठीक करने की जरूरत है।
अच्छा। हम्म। हाँ
आप ऐसे कैसे हो सकता है कि जो वोट काउंट मतलब कैंडिडेट्स के मिला के आप काउंट करो वो फलक नंबर आ रहा है, और जो आपके बूथ्स के आप डेटा है कि भाई इतने लोगों ने आके वोट किया वो अलग डेटा दिखा रहा है, ऐसे कैसे हो सकता है?
हाँ हाँ हाँ।
और इसकी लिस्ट प्रॉपर हमने जब PIL दाखिल करी थी वो सुप्रीम कोर्ट ने दी थी, तो उसका कुछ वो नहीं हुआ।
हम्म हम्म।
बट मजे की बात यह है कि उसके कुछ ही दिनों बाद जो VVPAT थे उन 2019 के Elections के, वो सारे डिस्ट्रॉय कर दिए गए election commission के द्वारा, जबकि कोर्ट में केस दाखिल था, वो हियरिंग नहीं हुई वो दूसरी बात है।
हाँ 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 हाँ। अच्छा। हाँ हाँ।
तो जबकि रूल है कि ये VVPAT की जो पर्चियां हैं इनको मेरे ख्याल से 5 साल तक रखा, election commission को ऑर्डर है रखने का।
अच्छा, और उसको डिस्ट्रॉय कर दे।
हाँ जी, तो क्योंकि ये तो इसके ऊपर अगर कोई डिस्प्यूट हो तो भाई उसको रखना पड़ता है ना बाद में वेरीफाई करने के लिए।
तो इस पे कोई
तो वैसे 6 महीने के अंदर आप कैसे डिस्ट्रॉय कर दिया, बट कर दिया।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
तो हाँ जी,
तभी तो। जी जी।
तो इसी वजह से उसका जैसे बीजेपी एक तरफ से बीजेपी हो या फिर सत्ताधारी पार्टी हो, वो ये कहती है कि EVM को मतलब ये नहीं है कि हम VVPAT और EVM, बात ये है कि EVM को बदनाम किया जा रहा है, उससे हम फास्ट काम कर रहे हैं और लोग विपक्ष वाले हैं कि उसको बदनाम करने के लिए, और जितने भी ये PIL और कोर्ट जाते हैं, कोर्ट तो खुला हुआ है, जितना PIL दीजिए, कोर्ट फैसला करेगी कि होगा कि नहीं होगा।
हाँ, ठीक बात है। अभी जैसे अभी जो रिक्वेस्ट किया था, कई कई इसमें याचिका है, तो जो कोर्ट में लॉयर्स ने कल दरख्वास्त की थी जजेस से कि इसकी सुनवाई की जाए क्योंकि इलेक्शन अब शुरू होने वाले हैं, तो वो जस्टिस खन्ना अवेलेबल नहीं थे, वो किसी दूसरे बेंच में थे, तो इसलिए उन्होंने बोला है कि ये 2 हफ्ते के बाद सुनवाई होगी इसकी।
हम्म हम्म हम्म
अब जो मैंने आपको बता दिया कि हमारी तो मतलब जो रिक्वेस्ट है, जो अपील है, जो प्रेयर है, वो तो ये है कि भाई 100% वो काउंट होने चाहिए, और कोई वजह नहीं है।
हम्म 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 हम्म
यही है कि election commission को इस चीज़ के ऊपर गौर करना चाहिए, इसके ऊपर इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। उसको ऐसे ही नकार देना ठीक बात नहीं है।
हम्म।
अगर लोगों के मन में शक है उसको दूर करना election commission का काम है।
तो सर क्या लग, जी
वो तो मिलना भी नहीं चाहते, वो तो जो पॉलिटिकल पार्टीज उनको मिलना चाह रही थी ये अनाउंसमेंट से पहले, तब भी मिले नहीं।
जी।
वो कहते हैं कि जी वो उसके बारे में हमने सब कुछ पहले बोल रखा है, बस उसमें कोई चेंज नहीं है, उसमें कोई तब्दीली नहीं है, कोई मिलने की जरूरत नहीं है।
अच्छा।
तो सर ये इस बार चुनाव में EVM वाला कुछ अगर याचिका पे आपको आपके अनुसार से क्या लगता है कि इस बार के चुनाव में EVM पर या जो कोर्ट का फैसला होगा वो पक्ष में, विपक्ष में, या फिर जानबूझ के election commission ऐसा कर रही है?
जजेस क्या फैसला करेंगे उसके बारे में हम क्या बोल सकते हैं। जो भी उनकी इच्छा होगी वो जब तहकीकात करेंगे, सारा देखेंगे प्रोसीजर, और election commission और गवर्नमेंट वगैरह जो भी अपना एफिडेविट सबमिट करेंगे उनको वो लोग एग्जामिन करके फिर जैसा फैसला देंगे ठीक है।
EVM पर और कोई ख़ास जानकारी सर जो साझा कर सकें?
नहीं, बस इतना ही था।
Thank you sir. अभी EVM के बारे में आप अनिल सर से बातचीत सुन रहे थे। तो अनिल सर, आपका सबसे पहले News Tak में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे अपना बेशकीमती समय दिया और मैं दर्शकों को ये EVM को लेकर समझाने में, क्योंकि ये ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है EVM को लेकर कि क्या EVM सच में हैक हो सकता है, EVM को लेकर कोर्ट में क्या है, याचिका में क्या क्या दायर की गई है, तो इन सब को लेकर अनिल सर ने हमें बताया और हम कोशिश करेंगे एक बार अनिल सर हमारे ऑफिस भी आएँ और उसमें हम विस्तार से इस पर बातचीत कर सकें। फिलहाल आपको जानकारी ये जो हमने अनिल सर से बात की है वो आपको अच्छी लगी होगी और अगर कोई कन्फ्यूजन होगा तो कमेंट कर आप हमें ज़रूर बताइएगा। सर, आपका News Tak में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.